Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज स्पेशल संडे की स्पेशल दम आलू की recipe आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। ये मैंने आठ दस कच्चे आलू को छील करके हाफा भाग में कट कर लिया है। अब उसमें मसाले मिलाते हैं, जैसे कि हल्दी पाउडर और ये मैंने किचन किंग मसाला इसमें ऐड किया है, थोड़ा सा सरसों का तेल और एक चम्मच कॉर्नफ्लोर पाउडर। और अब सबको अच्छे तरीके से आलू के साथ मिक्स कर देंगे, मैरिनेट करके 10 मिनट तक इसे रेस्ट पे रख देंगे। तो चलिए अच्छे तरीके से इसे मिला लेते हैं। और जब संडे हो तो क्यों ना शादी वाली स्पेशल आलू दम recipe बनाया जाए। तो बस इसे अच्छे तरीके से मैरिनेट करते रहना है। और इसे हम लोग कुकर में बनाएंगे। और देखिए चॉपर में मैं दो बड़े साइज़ के प्याज को अच्छे तरीके से कट करके चॉप कर ली हूँ और उसके बाद टमाटर को भी चॉपर में ही चॉप करना है। कुकर हमारा गर्म हो गया था, उसमें मैंने सरसों का तेल ऐड किया है और जब तक तेल हमारा गर्म हो रहा था तो चलिए अब इसमें सारे आलू के जो पीसेस को मैंने कट किया था ना, उसे इसमें मिला देते हैं, ऐड कर देते हैं और अब तीन चार मिनट तक पकने देंगे। और गैस का फ्लेम हाई रखना है। और अब इसे अच्छे तरीके से दोनों तरफ सेक लेंगे, मतलब छान लेंगे। तो चलिए इसे दोनों तरफ अच्छे तरीके से हम लोग चला लेते हैं। और ये बहुत ही अच्छी बनके तैयार हुई थी, एकदम चावल के साथ खाने में, पूरी, पराठे, रोटी, आप इसे किसी के भी साथ इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही डिलीशियस बनके तैयार हुई थी। तो ये आलू जो है ना अच्छे तरीके से फ्राई हो गए हैं और अब इसे मैं निकाल लूँगी प्लेट में। आलू को फ्राई होने में maximum seven to eight minute का टाइम लगा था। तो देखिए सारे आलू अच्छे से फ्राई हो चुके थे। अब उसी सरसों के तेल में मैंने और तेल नहीं ऐड किया है। अब इसमें डालेंगे चीरा और जो प्याज को चॉप करके रखा था वो प्याज इसमें ऐड कर देंगे। और अब प्याज को अच्छे से दो तीन मिनट तक भून लेते हैं। और जब हमारा प्याज अच्छे से भून रहा है तब तक मैं एक बाउल में सारे मसाले, हल्दी, नमक, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर निकाल लेती हूँ और उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके मसालों को अच्छे से मिला करके प्याज में डाल देना है। तो चलिए मसाले अच्छे तरीके से मिला लेते हैं और अब इसमें ऐड कर देते हैं।
और अब मसालों को अच्छे से चला लेते हैं और गैस का फ्लेम मीडियम हाई रखना है ताकि हमारे मसाले भी अच्छे से पक जाए। और अब टमाटर को इसमें ऐड कर देना है। टमाटर को भी चॉपर में ही चॉप किया था। तो चलिए टमाटर अब ना ढक ढक के पकाएँगे ताकि मसाले से जो है तेल छोड़ने लगे। और तब तक जब तेल छोड़ने लगेगा ना, इसका मतलब है कि हमारे मसाले अच्छे तरीके से फ्राई हो चुके हैं। तो इसे अब तीन चार मिनट तक अच्छे से ढक ढक के पकाऊँगी और तब मैं इसमें अब ऐड करूँगी मीट मसाला। एकदम थोड़ा सा ऐड किया है और ये गरम मसाला। अब मसाले में ही इसे भी भूनना है तो इसे भी चला लेते हैं और फिर ढक देते हैं। देखिए कितना अच्छा मसाले से तेल छोड़ने लगा है। इसका मतलब है कि हमारे मसाले अच्छे तरीके से फ्राई हो चुके हैं। और अब इसमें सारे आलू को ऐड कर देते हैं। मसाले के साथ आलू को मिला लेते हैं और दो तीन मिनट तक इसे भूनेंगे और उसके बाद अपने अनुसार पानी ऐड कर देना है। तो पानी एक ग्लास से थोड़ा कम ही अभी ऐड की हूँ और अब पूरा एक ग्लास पानी ऐड कर दिया है। कुकर का ढक्कन करेंगे बंद और एक सीटी आने तक इसे, एक सीटी आ गई थी, कुकर हमारा ठंडा हो गया था। तो चलिए ढक्कन खोल लेते हैं और अब देखते हैं हमारी दम आलू कैसी बनके तैयार हुई है। तो देखिए ये एकदम बनके परफेक्ट रेडी हो गया है और बहुत ही डिलीशियस और यमी बना था। चलिए मैं आप लोगों को दिखाती हूँ इसके मसाले। और अब इसमें हरा धनिया ऐड कर देते हैं और चला लेते हैं और उसके बाद एक बाउल में सर्व कर लेंगे। और अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो मैं इसे सर्व कर लेती हूँ।